नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे। आपका स्वागत है फिर से आपके ही अपने YouTube channel Sargam records पर। दोस्तों, मैं आपका अपना होस्ट एंड दोस्त अजीत शर्मा।
दोस्तों, आप फिल्मी दुनिया की बातें सुनना चाहते हैं, ऐसी ऐसी बातें जो कि आज तक आपने कभी ना सुनी हो, तो बेफिक्र होकर आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे हर रोज़ हमारी वीडियो आपके मोबाइल में बड़ी आसानी से पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए आज का ये वीडियो। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे अमिताभ बच्चन व जया bhadudi के बारे में। दोस्तों, क्या आप जानते हैं जया bhadudi ने अमिताभ बच्चन से शादी करने के बाद लंबे समय तक फिल्मी दुनिया को बाय बाय बोल दिया। मिसेस बच्चन बनने के बाद जया bhadudi ने कोई भी फिल्मों में काम नहीं किया, ना ही फिल्मी दुनिया में वो आई। लेकिन ऐसा अमिताभ बच्चन या उनके परिवार के कहने से नहीं हुआ, बल्कि किसी की बात उनके दिल में ऐसी चुभी कि वो लंबे समय तक फिल्मी दुनिया से दूर रहीं। अमिताभ बच्चन ने जया से शादी की 1973 में। शादी के एक साल बाद श्वेता बच्चन का जन्म हुआ। यहाँ हम आपको यह भी बता दें कि जब शोले फिल्म बन रही थी उस वक्त जया बच्चन प्रेग्नेंट थी। ऐसा नहीं है कि जया बच्चन के जन्म के बाद या अभिषेक के जन्म के बाद इन्होंने फिल्मी दुनिया को छोड़ दिया। वो वो आई पर कुछ ही चुनिंदा प्रोजेक्ट में नजर आई। लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब जया बच्चन ने पूरी तरह से फिल्मों में काम करना ही बंद कर दिया। जया अक्सर काम के सिलसिले में बाहर रहा करती थी, वह बच्चों को समय नहीं दे पाती थी। ऐसे में श्वेता ने मां जया से कहा, मम्मी आप हमारे साथ घर पर क्यों नहीं रहती, काम तो पापा को ही करने दो आप। जया बच्चन को मासूम श्वेता की बात दिल पर ऐसी लगी कि वो सोच में पड़ गई कि उनके बच्चे सही मायने में उनकी मां को कितना मिस करते होंगे। श्वेता की इस बात को जया बच्चन ने गंभीरता से लिया और उसके बाद फिल्मी दुनिया को टाटा बाय बाय बोल दिया। श्वेता बच्चन और अभिषेक बच्चन के बड़े हो जाने के बाद ही जया बच्चन ने फिर से फिल्मों में एंट्री की। दोस्तों, आगामी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि परवीन बॉबी क्यों अमिताभ बच्चन को अपना दुश्मन मानती थी, उन्हें क्यों लगता था कि अमिताभ बच्चन उनका मर्डर कर देंगे। ये वीडियो देखने के लिए आप चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे कल ये वीडियो आपके मोबाइल में पहुंच जाए। चलिए मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तब तक आप मस्त रहें, व्यस्त रहें और ज़बरदस्त रहें। नमस्कार, जय हिंद।